Karnataka मवेशी परवरी और मवेशी मुआलजा सर्विस ने बेंगलुरु महानगर पालिका बीबीएमपी से कहा है कि वो सभी कसाई खानों और चिकन की दुकानों को हिदायत दे कि गोश्त के लिए जानवर को ज़िबा करने से कबल यकीनी बनाएं कि उन्हें बेहोश किया जाए। महकमा बल्दियाती इदारे को कहा है कि कसाई खाना और चिकन की दुकानों को लाइसेंस देने के दौरान मवेशियों को बेहोश करने की सहूलत का मुआयना ज़रूर करे। हालांकि इस सिलसिले में जारी मुरासले को उमूमी अमल बताया जा रहा है, लेकिन ये इस वक्त आया है जब दाएं बाजू की तंजीमें उगादी त्यौहार के दौरान हलाल गोश्त के बायकॉट का मुतालबा कर रही हैं। इस सिलसिले में मवेशी पर जुल्म मुखालिफ एक्ट का हवाला दिया गया है और मवेशी यानी जानवर को ज़िबा से कबल बेहोश करने को ज़रूरी बता, बताया गया है। महकमे का कहना है कि उन्हें शिकायतें मिली हैं कि इस पर अमल नहीं किया जा रहा है। अब इस पूरे मामले पर सियासत गर्म है। बीजेपी के कौमी जनरल सेक्रेटरी सीटी रवि ने तो हलाल खाने को इक्तिसादी जिहाद तक का नाम दिया है। एक तरफ रमज़ान का महीना चल रहा है और दूसरी तरफ आए दिन रियासत में मुसलमानों के ख़िलाफ़ नित नई साजिशों का सिलसिला जारी है। मुसलमानों के हर छोटे बड़े अमल को जिहाद करार दिया जा रहा है, लेकिन इन सब के जवाब में मुसलमानों की खामोशी हैरत अंगेज़ है। खैर, हम इस वक्त इतना ही कह सकते हैं कि ज़माने पर भरोसा करने वालों, भरोसे का ज़माना जा रहा है।